Hi everyone, so today we have very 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 big hiring opportunity. So उसके बारे में हम बात करते हैं। सो, जो hiring आई है वो मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ, वो आई है Tata Elxsi की तरफ से। तो अगर आपको पता हो तो Tata Elxsi जो कंपनी है ज़्यादातर बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर hiring करती है और इस साल हमें अभी तक Tata Elxsi की तरफ से एक भी hiring देखने को नहीं मिली थी। बट आज Tata Elxsi की तरफ से यहाँ पर फ्रेशर्स के लिए, क्लियरली मेंशन फ्रेशर्स के लिए hiring अनाउंस कर दी गई है, जो कि एक अच्छे लेवल पर होने वाली है। सो, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बट पहले ही मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि इसमें केवल 2023 बैच एलिजिबल है, only 2023 pass outs are eligible to apply. अब बाकी के बैचेस का क्या, जो और भी बैच हैं लाइक 2023 से बैच पहले वाले भी कुछ बच्चे इस वीडियो को देख रहे होंगे, कुछ बच्चे होंगे जो 2023 के बाद वाले बैच के होंगे, सो उनके लिए भी बहुत अच्छी अच्छी hirings हैं इस वीडियो में। सो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। But first discuss the Tata Elxsi hiring, जो कि एक बहुत अच्छी और एक बड़ी hiring होने वाली है। So let's discuss about it.
Let's go guys. So बात कर लेते हैं Tata Elxsi की। तो मैं पहले आपको पूरा पोस्ट समझाता हूँ और थोड़ा सा डिटेल में यार ध्यान से सुन लेना जो भी चीजें मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, dear connection, Tata Elxsi is looking for some potential fresher for SIS department that will be a IT support role in the east region, that will be in Jamshedpur, Angul, Kalinga Nagar, काफी सारा। JD for CS requirement is bachelor's degree, but CS, IT, EC, MCA will be preferred. मतलब टेक्निकल लोगों को यहाँ पर प्रेफर किया जाएगा, बाकी बैचलर्स डिग्री की रिक्वायरमेंट है। मिनिमम 60% is required, 60% आपके एटलीस्ट होने चाहिए। एनी स्क्रिप्टिंग, ऑटोमेशन और प्रोग्रामिंग नॉलेज is preferred, कोई भी आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में पता होना चाहिए। Willing to work in IT support field, interested in Linux, network technical support job role, must have Linux, Red Hat, Cisco certification, candidate must be from 2023 year of pass out batch only and local candidates are only preferred, ठीक है। अब देखो, अब आप में से कई लोग सोचोगे कि यार हमारे पास तो ना लिनक्स का सर्टिफिकेशन है, ना रेड हैट का सर्टिफिकेशन है, ना सिस्को का सर्टिफिकेशन है, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, उस कैसे क्या करना है वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। So if your profile meets the above requirement, kindly share your resume at uh, swarupa.s1@tataelxi.com with the subject line SIS CS requirement East region. तो ये आपको चीज मेंशन करनी है सब्जेक्ट लाइन में, ध्यान रखना जब भी आप मेल करोगे ना तो ये वाली चीज मेंशन करनी है। अब बात कर लेते हैं भैया हम पे तो है ही नहीं, हम पे तो है ही ना सर्टिफिकेशन है, ठीक है। तो ये वाली जो इशू आ रही है, लाइक इसमें इन लोगों ने मांगा है लिनक्स का, रेड हैट का या सिस्को का। भैया लिनक्स के है ना दो दो घंटे के कोर्स गूगल पे डले हैं बहुत सारे, जिसमें आपको सर्टिफिकेट भी मिलता है, ठीक है। दो घंटे लगेंगे, केवल दो घंटे में आप लिनक्स का सर्टिफिकेशन ले सकते हो, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप जब रेज्यूम भेज रहे हो, रेज्यूम में ऐड कर दो कि आपके पास लिनक्स की नॉलेज है, अपने पोर्टफोलियो में आप डाल दो लिनक्स की नॉलेज, ठीक है, और आप शेयर कर दो, ठीक है। क्योंकि रेड हैट और सिस्को का सर्टिफिकेशन लेने में लगेगा टाइम, लिनक्स का सर्टिफिकेशन मिल जाएगा आपको फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पर आप जस्ट गूगल पे सर्च करना लिनक्स फ्री कोर्स with certificate, ये आपने सर्च किया। तो यहाँ पर आ गया फ्री लेनो लिनक्स का कोर्स, और जिसमें आप देख लेना यहाँ पर आपको सर्टिफिकेशन जिसमें मिले। मैं तो कहूँगा आपको कि आप सिंपली लर्न का चेक कर लो, क्योंकि जो सिंपली लर्न है ना इनके कोर्सेज बहुत जल्दी हो जाते हैं कंप्लीट, कुछ ज्यादा टाइम लगता नहीं है। देख सकते हो आप 3 घंटे का कोर्स है, इसको आप देख सकते हो फ्री है, ठीक है, कोई भी इसमें पे नहीं करना है आपको, पूरा फ्री कोर्स है, 3 घंटे का कोर्स है और 3 घंटे में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है, कंप्लीट करने पर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो आप तो डाल दो अपने रेज्यूमे कि भैया हमें तो आता है लिनक्स, हमें तो सर्टिफिकेशन है हमारे पास लिनक्स का। अगर आप देखोगे तो बस थोड़ी बहुत वीडियो है और इसको कंप्लीट करके आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा और आपके रेज्यूम के लिए भी अच्छा है। अगर आप 3 घंटे इसको सीरियसली पढ़ते हो तो लिनक्स की स्किल आपके रेज्यूमे में ऐड हो जाएगी, which will be a good advantage. अभी के टाइम में आपको क्या करना है, लिनक्स को ऐड करके अपने रेज्यूमे में आप इस पे भेज दो अपना, ठीक है, ईमेल आईडी, क्योंकि अब इसमें आपको दो एडवांटेज मिलेंगे। जो लोग, कई लोग इस वाली hiring को इग्नोर कर देंगे क्योंकि वो कहेंगे भैया हमें, हम पे तो है ही नहीं कुछ सर्टिफिकेशन वगैरह, बट अपन के जो बच्चे हैं ना वो ये वाला कोर्स को कंप्लीट करके, और अगर कर भी नहीं पाएंगे कंप्लीट तो आप लिख दो कि हमें आता है लिनक्स और आप भेज दो इस पे, ठीक है, तो आपके लिए काफी ज्यादा एडवांटेज वाली चीज हो जाएगी। 2023 पास आउट्स के लिए hiring है, ठीक है। So must apply in this, okay, क्योंकि Tata Elxsi बहुत बहुत बड़ी कंपनी है, डायरेक्टली रिक्रूटर ने पोस्ट करी है, so big hiring opportunity, okay. Then talking about next hiring opportunity, so ICE is hiring for data analyst. So eligibility will be fresher and experience, so you can apply. Data analyst की पोजीशन कर रही है आईसीई, एक बहुत बड़ी एमएनसी है यहाँ पर, ठीक है, ये मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ। डेटा एनालिस्ट के लिए हायर कर रही है, आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। देन बात कर लेते हैं नेक्स्ट hiring के बारे में। तो नेक्स्ट hiring जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि हम यहाँ पर बात करेंगे Unstop टैलेंट पार्क की, और इसके बाद हमारे पास दो हायरिंग्स और भी काफी बड़ी है, तो जरा ध्यान से सुन लेना। सो Unstop टैलेंट पार्क में आप केवल 6 दिन बचे, आप लोग रजिस्टर कर सकते हो इसके लिए, ठीक है, केवल 6 दिन ही बचे हैं। सबसे पहले यहाँ पर एमसीक्यू और कोडिंग असेसमेंट होने वाला है जो कि आपका 1 मार्च को होगा। आपको इसके लिए प्रिपेयर करना है। इसमें 20 एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे। टॉपिक में आपको data structure, algorithm, object oriented programming देखने को मिलेगी और computer science fundamental with 1 coding question. So I hope ज्यादातर जो भी ये बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं ज्यादातर को तो इसकी नॉलेज होगी ही, कोडिंग क्वेश्चन है और सीएस फंडामेंटल्स है। अगर आपको नहीं है इसकी नॉलेज, ठीक है, तो यहाँ पर दो एडवांटेज है, आप इसके लिए तैयारी कर सकते हो, ठीक है। एक एडवांटेज ये है कि आप इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हो, बाकी सारी कंपनीज के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, क्योंकि ये चीज तो हर कोई कंपनी पूछती है, क्योंकि सीएस फंडामेंटल है, एक कोडिंग क्वेश्चन है, और अगर आप कोडिंग निंजास के लगातार वो दे रहे हो ना, अ, क्या कहते हैं अपन के कॉन्टेस्ट, तो आपको और एडवांटेज ही मिलेगा, क्योंकि आपकी कोडिंग प्रॉब्लम्स स्किल्स वगैरह बढ़ रही होंगी, ठीक है। मैं यही होप करता हूँ, इसलिए मैं हर वीक डालता हूँ उसको, क्योंकि अगर ना भी मिले जॉब तो एक एडवांटेज है कि आप लोग कोडिंग तो प्रैक्टिस करोगे ही उससे, ठीक है। तो आप अ, इसकी भी आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, तो आप लोग इसमें रजिस्टर कर सकते हो। दूसरी बात, इसमें कोई भी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं है। बाकी इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में मैं बात करके समझाऊंगा आप लोगों को, बाद में समझाऊंगा किसी वीडियो में कि इसका एडवांटेज क्या है, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी jobs और इंटर्नशिप वगैरह ऑफर की जा रही है, आप यहाँ पर क्लियरली पढ़ सकते हो। सो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी, तो इसको आप देख सकते हो, ठीक है।
Then we have a hiring opportunity for internship for Inkle. They are hiring for front end intern. So you can try to apply in this. Basic requirement यहाँ पर लिखी हुई है, JavaScript, HTML, CSS, React वगैरह की नॉलेज इन लोगों ने मांगी है। Then you have a hiring opportunity for PTC. PTC is hiring for associate software engineer for Gurgaon job location. So you can try to apply in this as well. So I will be putting out the links in the description so you can apply. Thank you so much for watching.